कोरोना काल में हुए पीपीई किट घोटाले की जांच को विजिलेंस द्वारा बंद करना सरकार के भ्रष्टाचार में लिप्त और इसको संरक्षण देने के आरोपों को सही साबित करता है। पीपीई किट की जगह कोरोना बैरियर्स को रेनकोट की सप्लाई की घटना न केवल शर्मनाक है, अपितु अमानवीय भी है और ऐसे घोटाले के आरोपियों के विरुद्ध जांच बंद करना कोरोना योद्धाओं का घोर अपमान है। कांग्रेस प्रवक्ता प्रेम कौशल ने भाजपा सरकार पर आरोप लगाते हुए कहा कि भाजपाइयों ने आपदा को भी धन कमाने के अवसर के रूप में इस्तेमाल किया है और अब घोटालों में संलिप्त अपने लोगों को बचाने के लिए जांच को बंद किया जा रहा है।
समाचार पत्रों से आज पता चला कि बहुचर्चित पीपीई किट घोटाला जो हिमाचल प्रदेश के अंदर कोरोना महामारी के दौरान हुआ, उसकी जांच विजिलेंस विभाग ने बंद कर दी है, ख़त्म कर दी है। ये एक ऐसा शर्मनाक और अमानवीय घोटाला हिमाचल प्रदेश के अंदर हुआ, जिसमें जो हमारे कोरोना वॉरियर्स हैं, महामारी से संक्रमित लोगों का इलाज करने वाले हमारे डॉक्टर्स हैं, पैरामेडिकल स्टाफ है, दूसरे कर्मचारी हैं जो उनके संपर्क में आते हैं, उनकी सुरक्षा के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है और इसकी ख़रीद में पीपीई किट की जगह रेनकोट सप्लाई किए गए। ये कोई साधारण भ्रष्टाचार का मामला नहीं था। इसमें भ्रष्टाचार के साथ साथ एक घृणित और हीनियस क्राइम जिसको कह सकते हैं, उसको अंजाम इस घोटाले के माध्यम से दिया गया। और आज हिमाचल प्रदेश के अंदर विजिलेंस विभाग ने इसकी जांच को बंद करके जो इस घोटाले में संलिप्त लोग हैं, जिनको शायद सरकार का संरक्षण प्राप्त है, उनको बचाने का प्रयास किया है। ये उससे भी बड़ा, घोटाले से भी बड़ा घृणित कार्य है। हिमाचल प्रदेश के अंदर एक ऐसी असंवेदनशील सरकार इस वक्त सत्तारूढ़ है, जिसकी कार्यप्रणाली में मानवीय मूल्यों की कोई वैल्यू नहीं है, कोई अहमियत नहीं है, कोई कीमत नहीं है, और जिस सरकार के अंदर कोरोना महामारी से लड़ने वाले जो योद्धा हैं, उनके लिए खरीद किए गए जो उपकरण हैं, उनकी खरीद में घपला हो सकता है, उनकी खरीद में घोटाला हो सकता है, उनकी खरीद में बेईमानी हो सकती है, उससे असंवेदनशील, भ्रष्ट और गिरी हुई सरकार मैं नहीं समझता विश्व के किसी प्रदेश में, किसी देश में दूसरी हो सकती है।